Hello dear students, welcome back to my YouTube channel Oxford classes by Vishwas में आप सबका स्वागत है दोस्तों। तो आइए आप सबका हमारे वन वर्ड SUBTITUTION के सेशन में स्वागत है दोस्तों। आइए देखते हैं आज का हमारा पहला वर्ड। पहला वर्ड क्या है भाई? इफिमिनेट। उसी के क्रम में हम लोग कैरी करते हैं जो हमने पिछले जहाँ पिछले वीडियो में जहाँ से छोड़ा हुआ था। तो पहला वर्ड है इफिमिनेट। इफिमिनेट क्या होता है दोस्तों? ये इफिमिनेट होता है वह पुरुष जो स्त्रियों के जैसा व्यवहार करता है। वह पुरुष जो स्त्रियों के जैसा जैसा व्यवहार करता है, व्यवहार करता है। आइए भाई, effervescence, E double F E R V E S C E S, effervescence होता है गैस के बुलबुले। क्या होता है भाई? गैस के बुलबुले। ठीक है, चलिए भाई नेक्स्ट वर्ड चलते हैं। Effluents, E double F L U E N T S. Effluents क्या होता है? इफ्लुएंट्स होता है कि फैक्ट्रियों से निकलने वाला काला पदार्थ या फिर जो कल कारखानों से निकलने वाली गंदगी होती है। हमने क्या भाई, कल कारखानों से खानों से निकलने वाली वाली गंदगी। ठीक है भाई, कल कारखानों से निकलने वाली गंदगी। देखिए भाई नेक्स्ट वर्ड है हमारा ईगोइस्ट। ईगोइस्ट एक वर्ड आता है ईगोटिस्ट। ईगोटिस्ट दोनों सेम होते हैं भाई, ईगोइस्ट और ईगोटिस्ट। ये होता है घमंडी, घमंड जिसको कहते हैं, घमंड करने वाला व्यक्ति। चलिए भाई एलिजिबल। एलिजिबल तो आप लोग जानते हैं कि जैसे कि आपके पास डिग्री होती है, यानी कि आप किसी फॉर्म डालने के लिए आप सक्षम हैं, आपके पास योग्यता है, तो इसी कहते हैं एलिजिबल। एलिजिबल मीन्स योग्यता। क्या होता है भाई? योग्यता। चलिए भाई इल्यूसिडेट। इल्यूसिडेट क्या होता है भाई? ये होता है स्पष्ट करना, किसी चीज को स्पष्ट करना।
चलिए भाई, एम्बैंकमेंट, एम्बैंकमेंट बहुत अच्छा वर्ड है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। एम्बैंकमेंट होता है कि चहर दीवारी, कहाँ पर? नदियों के किनारे या समुद्र तट के किनारे बाउंड्री करना, चहर दीवारी करना या तटबंदी करना, कि जिससे कि नदियों का पानी जो है रहने वाले क्षेत्रों में न आए, तट बंद करना, इसे हम लोग क्या कहते हैं? Embankment. Embezzlement, E M B E double Z L E M E N T, embezzlement होता है कि धोखाधड़ी करना। क्या होता है? जैसे कि पैसे के लेन देन में उसमें गबन कर लेना, धोखाधड़ी या फिर गबन करना। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट वर्ड चलते हैं। इमिग्रेंट, बहुत अच्छा वर्ड है इमिग्रेंट। देखिए इमिग्रेंट को मैं दो आपको वर्ड बताता हूँ। देखिए immigrant, E M I G R A N T, और एक होता है E M I G R A N T, immigrant. ठीक है भाई, इम ई से क्या होता है भाई? ई से आप लोग समझ लीजिए कि कोई चीज़ क्या होता है, एक्सपोर्ट। क्या होता है? एक्सपोर्ट। इसका मतलब इमिग्रेंट मतलब होता है कि किसी दूसरे देश में जाकर के बसना, किसी दूसरे देश में जाकर के बसना। और आई वाले से क्या होता है कि किसी दूसरे से, किसी दूसरे देश से आकर के बसना। बस समझिए, किसी दूसरे देश से आकर के बसना, आई, आई मीन्स आई यानी आकर के बसना, और ई मीन्स एक्सपोर्ट यानी जा कर के बसना। इसी को इमिग्रेंट यानी कि जा कर के बसना, जा कर के बसना, और इमिग्रेंट आ कर के बसना। एंडेमिक ये होता है किसी, देखिए एंडेमिक और पेंडेमिक, एपिडेमिक। एंडेमिक होता है किसी क्षेत्र विशेष की बीमारी, क्षेत्र विशेष की बीमारी। ठीक है भाई, किसी क्षेत्र में, जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ प्रयागराज के सलोरी में हैं, तो इस क्षेत्र यानी सलोरी में जो है आपको ऐसी कोई महामारी हो जाए किसी क्षेत्र में रह जाए और कहीं अन्यत्र ना फैले। Are you getting my point? तो ये आपका क्या होता है, एंडेमिक। क्या होता है भाई, एंडेमिक। और एपिडेमिक क्या होती है आपकी? एपिडेमिक होती है महामारी होती है जो पूरे देश में फैल जाती है। इपिक्योर, देखिए एक वर्ड इपिक्योर होता है, देखिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ epicure, E P I C U R E, एक इसी का इपिक्योरियन भी बनता है, एपिक्योरियन, ये सब होते हैं खाने पीने के शौकीन। क्या होता है भाई? खाने पीने के शौकीन, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? एपिक्योर या एपिक्योरियन, यानी कि खाने पीने का शौक रखने वाले को हम लोग एपिक्योर करते हैं। आइए नेक्स्ट वर्ड चलते हैं भाई। देखिए भाई एपीलॉग, इसमें मैं आपको दो वर्ड बताऊंगा कि एक होता है एपीलॉग, एक होता है प्रोलॉग। एपीलॉग होता है किसी सारांश का अंतिम वाला भाग, जिसको हम लोग कहते हैं उपसंहार। किसी सारांश का अंतिम वाला भाग, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? उपसंहार। और प्रोलॉग क्या होता है? किसी सारांश का पहले वाला भाग, यानी कि प्रस्तावना। क्या होता है भाई? प्रस्तावना। Are you getting my point? तो ये प्रोलॉग, प्रस्तावना, एपीलॉग, उपसंहार। ठीक है भाई, चलिए यहाँ तक। तो एपीलॉग मीन्स आपको ये उपसंहार होता है ना भाई। जैसे कि हम लोग किसी चीज़ में आ, समरी बताना होता है तो ब्रीफ में सारी बातें हम कह देते हैं। चलिए भाई, एपिटैफ बहुत अच्छा वर्ड है। एपिटैफ ये होता है कि पत्थर पर लिखना, यानी किसी कब्र पर लिखी हुई बात। क्या होता है? किसी कब्र पर लिखी हुई बात को ही हम लोग क्या कहते हैं? एपिटैफ कहते हैं। Are you getting my point? देखिए जैसे देखिए पहले अभी भी होता है, जैसे कुछ लोग जो है जो वो जिसमें क्या कहते हैं मृत व्यक्ति को जो दफनाने ले जाते हैं और वहाँ दफनाते हैं तो अपना एक पत्थर का वहाँ स्टैचू जैसे बनवा देते हैं और उस पर कुछ ना कुछ लिखवा देते हैं। ये होता है कब्र पर लिखी हुई बात, लिखी हुई बात, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? एपिटैफ। नेक्स्ट वर्ड है हमारा equestrian. Equestrian, E Q U E S T R I A N, equestrian होता है, ये होता है आपका घुड़सवारी। क्या होता है भाई? घुड़सवारी, इक्वेस्ट्रियन। नेक्स्ट वर्ड है हमारा इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम होता है, ये होता है आपका संतुलन। अरे इक्वल से संबंधित है भाई, संतुलन बना होना, संतुलन बनाए रखना। इरेडिकेट नेक्स्ट वर्ड है हमारा, सब वन वर्ड में है और बहुत अच्छे अच्छे वर्ड है। इरेडिकेट क्या होता है? इरेडिकेट होता है किसी चीज़ को जड़ से मिटा देना। क्या होता है? जड़ से मिटा देना, किसी चीज़ को को जड़ से मिटा देना, इसी को कहते हैं समूल नष्ट कर देना, इसी को कहते हैं इरेडिकेट। स्पायोनेज, स्पियोनेज बहुत अच्छा वर्ड है भाई, स्पियोनेज ये क्या होता है? जासूसी करना। क्या होता है भाई? जासूसी करना। बात समझ में आई ना? कैसे? युद्ध में जब जासूसों को इस्तेमाल किया जाता था उनके क्रियाकलापों के लिए कि हमारा एंटी आदमी क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, तो युद्ध में वो जासूसी करने का काम करता था, इसी को कहते हैं स्पियोनेज, यानी कि जासूस, जासूसी का काम करने वाला, करने वाला, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? स्पियोनेज। इथनोलॉजी बहुत अच्छा वर्ड ये भी है, इथनोलॉजी क्या है भाई? जरा बात देखिए। इथनोलॉजी होता है और स्टडी ऑफ रेसेस, और study of races. Race means क्या होता है? प्रजातियां, यानी कि प्रजातियों का अध्ययन करना ही एथनोलॉजी कहलाता है। प्रजातियों का अध्ययन, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? इथनोलॉजी। नेक्स्ट वर्ड चलते हैं इटिक्वेट। क्या चलते हैं भाई? इटिक्वेट। ये क्या होती है भाई? इटिक्वेट तो आप जानते होंगे, सभ्य, सुशील, सुशिक्षित, जिसको हम लोग कहते हैं शिष्टाचार। शिष्टाचार। इटिक्वेट की स्पेलिंग याद रखिएगा, E T I Q U E double T E. हर बार स्पेलिंग करेक्शन में पूछता, पूछा जाता है, E T I Q U E double T E होता है भाई यहाँ पर, नहीं तो पता चला सिंगल टी से आप काम चला लो, डबल टी होता है। आइए नेक्स्ट वर्ड चलते हैं, इटीमोलॉजी। क्या होता है भाई? इटीमोलॉजी। देखिए मैं इस पर दो वर्ड बताऊंगा आपको थोड़ा सा। एक इंटोमोलॉजी होता है जो बहुत कंफ्यूजन करता है, और एक होता है इटीमोलॉजी। और जैसे कि हमने लॉजी आपको बताया ही है कि लॉजी मीन्स आपका रूट वर्ड है जो आपका सफिक्स जुड़ा हुआ है। लॉजी मीन्स क्या होता है? अध्ययन करना। और यहाँ पर E T means E T Y और E N T O. E N T O क्या होता है भाई? ये इन-, ये इंसेक्ट से जुड़ा होता है, इंसेक्ट्स यानी कि छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े से जुड़ा होता है। और ई टी जो लगा होता है ई टी वाई, ये आपका वर्ड से संबंधित होता है, शब्द से संबंधित होता है। Are you getting my point? तो ये इंटो यानी कि इंसेक्ट्स, ईटी यानी कि वर्ड, तो यहाँ पर इटीमोलॉजी है, तो यहाँ पर शब्दों की उत्पत्ति से संबंधित है या शब्दों का अध्ययन।
शब्दों का अध्ययन। Are you getting my point? चलिए भाई, यूफेमिज्म बहुत अच्छा वर्ड है। Euphemism, E U P H I E U P H E M I S M. Euphemism क्या होता है दोस्तों? यूफेमिज्म ये होता है, जैसे आपने थ्री इडियट्स मूवी देखा होगा, देखा है ना दोस्तों, जब चतुर रामलिंगन जो है वो स्पीच देने के लिए अपना मैटर तैयार कर रहा होता है, वो तो वो जो आमिर खान था जा करके उनके स्पीच में कुछ न कुछ चेंजिंग कर दिया था, लेकिन वहाँ पर तो थोड़ी सी गड़बड़ी हो गई कि जो है जो बात नहीं डालना था वो डाल दिया। यहाँ यूफेमिज्म का मतलब ये होता है कि जहाँ पर कठोर बातें होती हैं उन बातों को हटा करके सॉफ्ट बातें या मुलायम बातें कही जाती हैं, इसी को क्या कहते हैं? यूफेमिज्म। तो ये यूफेमिज्म का मतलब होता है कटु बातें हटा करके, कटु बातों को हटा करके, हटाकर मृदु बात करना, बात करना या रखना, इसी को क्या कहते हैं भाई? Euphemism. Evacuate, evacuate, E V A C U A T E, evacuate क्या होता है? कहीं यानी कि किसी जगह को खाली करना, जैसे खतरे के कारण। किसके कारण? खतरे के कारण किसी जगह को खाली करना, जगह को खाली करना किसके कारण भाई? किसके कारण? खतरे आदि के कारण। चलिए भाई, आई गेटिंग माय पॉइंट. आइए नेक्स्ट वर्ड चलते हैं। देखिए भाई, एक्जोनरेट क्या होता है? E X O N E R A T E होता है। एक्जोनरेट होता है फ्री फ्रॉम केप्ट या फ्री फ्रॉम जेल या फ्री फ्रॉम जो है प्रिजन या फ्री फ्रॉम ब्लेम, आरोपों से मुक्त करना ही क्या कहलाता है? एक्जोनरेट, आरोप से बरी होना, बरी होना। चलिए भाई, एक्सटेंट होता है क्या भाई? एक्सटेंट ये विद्यमान होना। क्या होता है? विद्यमान होना, जैसे कि वर्तमान में विद्यमान होना, कोई चीज़ हो जिसकी बात हो रही है वो वर्तमान में एक्सटेंट हो, उपस्थित हो, विद्यमान हो। एक्सटेम्पोर क्या होता है भाई? एक्सटेम्पोर, चलिए बताइए भाई। देखिए मैं इस पे आपको दो वर्ड बताऊंगा, एक्सटेम्पोर और एक वर्ड आता है आपका इम्प्रॉम्प्टू।
इम्प्रॉम्प्टिव और एक्सटेम्पोर, ये दोनों होते हैं विदाउट, या कहते हैं जिसको बिना पूर्व तैयारी के। क्या कहते हैं? बिना पूर्व तैयारी के। ये होता है एक्सटेम्पोर या फिर इम्प्रॉम्प्टिव, ये होता है। दोनों की स्पेलिंग, इम्प्रॉम्प्टिव की स्पेलिंग पूछा जाता है E I M P R O M P T U E. ये होता है बिना पूर्व तैयारी के, बिना पूर्व तैयारी के, पूर्व तैयारी के। चलिए भाई, इंथ्रॉल। इंथ्रॉल क्या होता है? इंथ्रॉल ये होता है, इंथ्रॉल, अरे आपको पता है इंथ्रॉल आकर्षक, मनमोहक। क्या होता है भाई? जो विनोदी मजाकिया हो, आकर्षित कर ले, आकर्षक या मनमोहक, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? इंथ्रॉल कहते हैं। चलिए भाई, इसोट्रिक। इसोट्रिक होता है, देखिए स्पेलिंग ध्यान रखिएगा, E S O T R I C, esoteric होता है जटिल। जैसे कि आप लोग पजल खेलते हैं ना, वो तो मान लीजिए कठिन होता है, जटिल होता है, लेकिन ये इसोट्रिक होता है कि गूढ़, जिसको हम लोग कहते हैं कोई ऐसी रहस्य, कोई ऐसी पहेली जो जिसका सलूशन ना निकलने हो, बहुत ही गूढ़ हो। इसोट्रिक क्या होता है? जटिल, या आप लोग एक वर्ड जानते हैं गूढ़, ये बहुत अच्छा वर्ड है। ईवी, ईवी क्या होता है? ईवी होता है, ये होता है आपका मादा भेड़। क्या होता है भाई? मादा भेड़, ये ईवी होता है। आइए भाई चलिए, encyclopedia, E N C Y C L O P A E D I A, encyclopedia आपको पता ही होगा। इंसाइक्लोपीडिया क्या होता है भाई? विश्वकोश। क्या होता है भाई? विश्वकोश। बात समझ में? मतलब कि इंसाइक्लोपीडिया ऐसी पुस्तक होती है जिसमें विश्व भर की सारी सूचनाएं आपको उपस्थित होती हैं। इसी को हम लोग क्या कह सकते हैं? विश्वकोश, इंसाइक्लोपीडिया। इक्विनॉक्स, अरे ये तो ज्योग्राफी का वर्ड आ गया भाई, इक्विनॉक्स। इक्विनॉक्स क्या होता है कि वह परिस्थिति जहां जब दिन और रात की अवधि बराबर हो, यानी कि वह टाइम जब दिन और रात की अवधि बराबर हो, अवधि बराबर हो। Are you getting my point? तो ये आपको क्या कहलाता है? इक्विनॉक्स। नेक्स्ट वर्ड है आपका इक्विजिट। इक्विजिट होता है, आपने सुई में देखा है, बहुत ही सॉफ्ट होता है, नाजुक हो, नाजुक होता है, या कोई ऐसा चीज़ जो बहुत ही सॉफ्ट हो और नाजुक हो, इसी को कहते हैं इक्विजिट, यानी कि बहुत ही नाजुक, इसी को कहते हैं इक्विजिट। आइए भाई नेक्स्ट वर्ड चलते हैं एग्जाम्पलरी। स्पेलिंग ध्यान रखिएगा भाई सारी चीज़ों को। एग्जाम्पलरी क्या होता है? ये होता है एक्सट्रीमली गुड। मैं बात करूं एक्सट्रीमली गुड, अब इसको ज़रा हिंदी में लिखता हूं तो बहुत अच्छा। क्या होता है भाई? बहुत अच्छा, ये होता है extremely good. Are you getting my point? बात यहाँ तक समझ में आ रही कि नहीं भाई बताइए? वर्ड आपको समझ में आता चल रहा है, सारी चीज़ें वन वर्ड चल रहा है भाई, कोई डाउट मत रखिएगा। अभी क्या, जब हम सिनोनिम्स एंटोनिम्स में पहुँचेंगे तो मैं कह रहा हूँ आपको रूट वर्ड, सफिक्स, प्रीफिक्स इतना अच्छे से बता देंगे कि आप एक एक वर्ड भूलेंगे ही नहीं। एग्जाम्पलरी आपको याद हो गया, एक्सट्रीमली गुड। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एम्बेलिश। एम्बेलिश क्या होता है दोस्तों? एम्बेलिश होता है E M B E L I S S, ये होता है सजावट करना, सजाना भाई, सजावट करना। आज का नेक्स्ट एंड लास्ट वर्ड है दोस्तों एम्ब्रॉयल। बताइए ज़रा इसको क्या होता है एम्ब्रॉयल? कोई ऐसा चीज़, कोई ऐसी पहल, कोई ऐसा विवाद जो उलझ जाए सुलझे ना, क्या होता है एम्ब्रॉयल? यानी कि विवाद या झगड़ा, जिसको कहते हैं विवाद या झगड़ा। ठीक है भाई, इसे कहते हैं हम लोग एम्ब्रॉयल। तो प्यारे दोस्तों ये था आज का सेशन हमारा, कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप लोग ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, thank you.